कॉपी पेस्ट करके facebook से माहाना ₹2 लाख आप कैसे कमा सकते हो, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। हेलो गाइस, मैं हूं मोहम्मद tariq और आप देख रहे हैं मेरा चैनल earn with tariq। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा सीक्रेट मेथड बताने वाला हूं जिसको यूज़ करते हुए आप facebook से बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकेंगे। और इस वीडियो की ख़ास बात यह है कि आप जितना भी इस पर काम करेंगे आपने इधर से कॉपी करना होगा और यहाँ पर आके facebook पर पेस्ट करना होगा और उसके बाद आप इससे अच्छा खासा पैसा कमाने वाले हो। और उसके साथ मैं आपको आज एक सीक्रेट ट्रिक बताने वाला हूं, एक सीक्रेट रिवील करने वाला हूं जिसको लेके आप अपनी वीडियो पहले ही दिन वायरल कर सकेंगे और आप बहुत ज़्यादा व्यूज़ facebook से ले सकेंगे। तो इस वीडियो के अंदर आपके साथ चंद और ट्रिक्स भी शेयर की जाएंगी जिसमें आपको स्ट्राइक वगैरह नहीं आएगी और आप देर पर facebook पे काम कर सकेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इसको आपने सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपके पास सबसे पहले आ सकेगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं कि क्या हम वाकई ही facebook से ₹2 लाख महीना कमा सकते हैं? हम्म, अगर मेरी बात की जाए तो मैं कहूँगा जी हाँ, क्योंकि मैं कमा रहा हूँ। और आपको आज मैं एक ऐसा मेथड और ऐसी ट्रिक भी बताऊंगा जिससे आप बहुत आसानी से इससे कमा सकेंगे। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे और जानते हैं कि कैसे हमने कॉपी करना है और कैसे हमने पेस्ट करना है। तो चलें मोबाइल की स्क्रीन पे।
तो हम आ गए हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। तो सबसे पहले तो आपने मूवीज़ लेनी कहाँ से है। आप मूवीज़ यूट्यूब से भी ले सकते हो और आप किसी भी वेबसाइट से ले सकते हो, लेकिन मूवी आपने वो लेनी है जो कि टॉप ट्रेंडिंग पे चल रही हो। तो यहाँ पे आर आर एक मूवी है जो कि अभी तक टॉप ट्रेंडिंग में चल रही है और बहुत ज़्यादा व्यूज़ इस पे आ रहे हैं। तो सबसे पहला फैक्ट ये है कि आपने इसकी जो लेंथ लेनी है वो 4 मिनट से ज़्यादा लेनी है और 20 मिनट के दरमियान लेनी है। तो यहाँ पे मैं एक फ़िल्टर ऐड कर लेता हूँ 4 मिनट से लेके 20 मिनट वाला। तो यहाँ पे ये देख लें, मेरे सामने ये फ़िल्टर ऑन करते ही जो भी क्लिप्स यहाँ पे शो होंगे वो 4 मिनट से लेके 20 मिनट के दरमियान होंगे। तो आपने कोई ऐसा सीन लेना है जिसके ऊपर ऑडियंस रुके, कोई ऐसा इंटरेस्टिंग सीन लेना है जो कि सबसे पहले ही लोगों को दिखे और उसके बाद वो लोग देखना चाहें कि इसके बाद इस मूवी का नेक्स्ट सीन क्या होगा। तो कुछ इस तरह का सीन आपने क्रिएट करना है, मतलब अपनी वीडियो में हुक डालनी है। तो यहाँ पे जिनके अंदर सॉन्ग वगैरह यूज़ हो रहा है आपने वो क्लिप यूज़ नहीं करना। अगर आप पूरी मूवी डाउनलोड करके उससे कोई क्लिप निकालेंगे तो वो बहुत ही अच्छा हो जाएगा, अदरवाइज आप यहाँ से भी कोई ना कोई क्लिप आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये देखें, एक बहुत ही अच्छा क्लिप मुझे मिल गया है। स्टार्ट में से ही ये इंटरेस्टिंग है और इसके ऊपर ऑडियंस रुकेगी। तो सिंपल आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड आपको पता है, इसका लिंक कॉपी करके क्रोम ब्राउजर में जाके सिंपल आपने वीडियो डाउनलोड कर लेनी है। उसके बाद आपने आ जाना है एडिटर में। तो मैं कैपकट यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैंने वीडियो इंपोर्ट कर लिया। और यहाँ पे आने के बाद सबसे पहला काम आपने ये करना है कि इस वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है। सबसे पहले वॉच करने का बेनिफिट हमें ये होगा कि इसके अंदर कोई लोगो शोगो, कोई सॉन्ग, कोई मतलब ऐसा साउंड तो नहीं है जिससे हमें स्ट्राइक पड़े। तो दूसरा फैक्ट आपने ये नोट करना है कि आपने इसकी जो एडिटिंग करनी है वो अच्छी तरीके से करनी है। तो सबसे पहले मैं इस मूवीज़ को मतलब रिव्यू कर चुका हूँ। अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहला काम इसका फ्रेम चेंज करना है। एडिटिंग के दौरान अगर आपका फ्रेम अच्छा नहीं है तो ऑडियंस आपकी वीडियो पे नहीं रुकेगी, जिससे आपकी वीडियो वायरल नहीं होगी। तो सिंपल इसका फ्रेम हम सबसे पहले वन बाय वन का रखेंगे। facebook वीडियो जो रेकमेंड करती है लोगों को वो कोई भी फ्रेम है, लेकिन जो मोबाइल व्यूवर्स और लैपटॉप व्यूवर्स होते हैं उनके लिए आप वन बाय वन का फ्रेम सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आपके सामने वन बाय वन का फ्रेम मैंने सेलेक्ट कर दिया है और उसके बाद हमारा फ्रेम देखने में कुछ इस तरह से लग रहा है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं दोबारा इसका फ्रेम री एडजस्ट करूँगा। यहाँ पे मैं क्लिप के ऊपर क्लिक करूँगा और उसके बाद इस क्लिप को ड्रैग करके पूरी अपने फ्रेम के ऊपर एडजस्ट कर दूंगा, जिससे मेरा फ्रेम बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो यहाँ पे ये देखें कुछ इस तरह का मेरा फ्रेम आ रहा है। इसके अंदर एक नेटफ्लिक्स का मतलब लोगो वगैरह भी आ रहा है। तो मैं सिंपल क्या करूँगा, क्रॉप के ऑप्शन पे जाऊँगा और यहाँ पे वन बाय वन का करके इसको सिंपल ऐसे ड्रैग कर दूंगा। ये पहला तरीका होता है हमारे फ्रेम सेलेक्ट करने का। अगर आप इस तरह से फ्रेम सेलेक्ट करते हैं तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज एक और तरीका होता है जिसको यूज करते हुए आप ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस को अपनी वीडियो पे रोक सकते हो। तो ये पॉइंट आपने लाजमी नोट करना है कि आपने जो भी फ्रेम रखना है, जो भी ऑडियंस को चीज़ दिखानी है वो कुछ इस तरह से हो कि उसमें क्वालिटी हो। अगर उसमें क्वालिटी नहीं होगी तो व्यूवर्स आपकी वीडियो लीव करके चला जाएगा, जिससे आपकी वीडियो वायरल नहीं होगी। तो यहाँ पे ये देखें हमारा क्लिप बहुत ही इंटरेस्टिंग निकला है। यहाँ पे अगर हम ये चलाएंगे तो ये हंड्रेड परसेंट वायरल होगा। वायरल करके भी दिखाऊंगा, उसके बाद आपको बताऊंगा कि आपने किस स्ट्रेटजी पे काम करना है। तो यहाँ पे देखें अब हम दूसरे फ्रेम की बात कर लेते हैं जो कि एक रेगुलर फ्रेम है और लोग इस तरह ही उसकी एडिटिंग करते हैं। सिंपल हमने क्या करना है, फ्रेम के ऊपर क्लिक करना है। उससे पहले थोड़ी सी स्पीड आपने ना वीडियो की तेज़ कर लेनी है। तो मैं यहाँ से ना वीडियो पे क्लिक करूंगा और इसकी थोड़ी सी स्पीड तेज़ करने से इसका साउंड चेंज हो जाएगा, जिससे मुझे स्ट्राइक नहीं आएगी। तो फैक्ट नंबर तीन नोट कर लें, आपने इसका साउंड चेंज करना है। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी स्पीड इसकी वन बाय वन कर दूंगा तो हमारी वीडियो की जो स्पीड होगी और उसकी ऑडियो की जो स्पीड होगी वो तेज़ हो जाएगी, जिससे दोस्तों हमें स्ट्राइक नहीं पड़ेगी। तो ये देखें हमारी वीडियो तेज़ हो चुकी है। अब हमने क्या करना है, इसका फ्रेम दूसरा रखना है जो कि एक रेगुलर फ्रेम है और बहुत ज़्यादा लोग उसी ट्रिक को यूज़ कर रहे हैं। तो हमने क्या करना है, इस वीडियो के फ्रेम पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको दोबारा री क्रॉप कर लेना है। यहाँ पे थोड़ा सा इधर से मैं क्रॉप कर लेता हूँ और थोड़ा सा इधर से क्रॉप कर लेता हूँ और इसको मैं ओके कर देता हूँ। जैसे ही मैं ओके करूँगा यहाँ पे ये देखें ऊपर थोड़ा सा आपको ब्लैक कलर का बॉक्स नज़र आना स्टार्ट हो गया है। तो इसको आपने अच्छी तरह से एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने का मकसद ये होगा कि इसके ऊपर हम कोई ना कोई ऐसा टेक्स्ट ऐड करेंगे जिससे मूवीज़ देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव हो और देखने वाले को पता चल सके कि इस मूवी के अंदर क्या हो रहा है या क्या होने वाला है। तो यहाँ पे उसके बाद आपने एक फ़िल्टर ऐड कर लेना है, फ़िल्टर में आना है, मूवी फ़िल्टर में आना है और यहाँ से कोई एक फ़िल्टर अपने ग्राफिक के हिसाब से ऐड कर लेना है। ये भी हमारे फैक्ट नंबर फोर में आता है कि हमने मूवीज़ के ऊपर थोड़ी बहुत कलर से चेंजिंग करनी है जिससे हमें स्ट्राइक ना आए। तो बहुत ज़्यादा लोग आपको ये चीज़ नहीं बताते, लेकिन आपका भाई बता रहा है। तो अभी तक आप अगर वीडियो वॉच कर रहे हैं तो इसको एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब हमने क्या करना है, इसके कलर भी हमने चेंज कर लिए, यहाँ पे कुछ ना कुछ टेक्स्ट ऐड करना है। अब टेक्स्ट आप मूवीज़ का नाम भी लिख सकते हैं, कोई मसला नहीं है। इसके अलावा इसके ऊपर कोई इमोजी वगैरह मस्ट आपने डालनी है। तो यहाँ पे मैं लिख लूँगा आर आर बेस्ट मूवी, या आप लिख लेंगे R R best movie scene, जो आपको अच्छा लगे आपने लिख लेना है। तो उसके बाद आपने कोई ऐसी इमोजी डालनी है जो इंटरेस्टिंग हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं इमोजी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे ये देखें वाओ वाली इमोजी मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ कि देखने वाला बहुत ही अट्रैक्ट होकर ये वीडियो देखेगा। उसको आपने यहाँ से अच्छी तरह से एडजस्ट कर लेना है और अपनी पूरी वीडियो पे इसको एडजस्ट कर देना है। मतलब जितने मिनट का आपका क्लिप है उतने मिनट तक ये टेक्स्ट आपकी वीडियो पे बना रहे। आपने कुछ ऐसे पकड़ के इसको ऐसे ड्रॉप कर देना है। यहाँ पे ये देखें मेरे सामने कुछ आपको नेटफ्लिक्स का आपको एक नज़र आ रहा होगा ये लोगो, तो मैं यहाँ पे इसको भी क्रॉप कर देता हूँ। यहाँ पे मैं इसको स्प्लिट करूँगा, नीचे वाले को भी स्प्लिट करूँगा और इन दोनों को डिलीट करके अपना वो वाला लोगो भी रिमूव कर लूँगा। जैसे कि मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि आपने मूवी पूरी वॉच करनी है, तो सिंपल यहाँ पे आने के बाद ये हमारा ऐड हो गया है। अब थोड़े से कलर चेंज करने हैं जो हमने ऊपर डाले हुए हैं, ठीक है। तो मैं सिंपल क्या करूँगा, थोड़ा सा टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा इसको एडजस्ट करने के बाद, और इसका मैं थोड़ा सा कलर फॉन्ट वगैरह चेंज कर लूँगा। तो यहाँ पे ये नीचे मेरे टेक्स्ट आ गया, मैं क्या करूँगा इसको सिलेक्ट करूँगा और यहाँ से कोई भी एक अच्छा अट्रैक्टिव कलर इसको दे दूंगा। तो दोस्तों अगर आप ये करते हैं तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ कि आप इजीली अपनी मूवीज़ को वायरल कर सकेंगे। तो ये हमारी एडिटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हमने इसको हाई डेफिनेशन में सेव करना है। तो यहाँ पे देखें मैं तीनों लाइन इसकी फुल कर दूंगा, एच डी क्वालिटी में इसको डाउनलोड कर लूँगा, एक्सपोर्ट कर लूँगा अपनी गैलरी में। तो यहाँ पे हमारी वीडियो सेव होना स्टार्ट हो गया। उसके बाद अपलोडिंग करने वाला मेथड आपके लिए यकीनन बहुत ज़रूरी है, वो आपने मिस नहीं करना। आपने जब भी मूवीज़ अपलोड करनी है क्रिएटेड स्टूडियो के अंदर जाके करनी है, मोबाइल पे आपने इसको डाउनलोड कर लेना है और सिंपल आपके राइट कॉर्नर पे आपको एक पेंसिल का निशान आ रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ से वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ से मैं एक वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद मेन चीज़ आती है इसका टाइटल क्या रखा जाए। तो टाइटल में आपने कभी भी मूवी का नाम नहीं रखना। आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, बेस्ट मूवी सीन एवर लिख सकते हो, न्यू मूवी लिख सकते हो, लेकिन जो मूवी का नाम है वो आपने नहीं रखना। तो यहाँ पे आपने ये फैक्ट भी नोट कर लेना है कि जब आपने अपलोड करनी है तब आपने मूवीज़ का ओरिजिनल नेम नहीं रखना। तो यहाँ पे ये देखो मैं यहाँ पे रख रहा हूँ बेस्ट मूवी सीन एवर उसके बाद आपने डिस्क्रिप्शन में जो चीज़ें लिखनी है वो सारी की सारी हैश टैग के साथ लिखनी है। ये भी एक फैक्ट है जिसके ज़रिए हमारी वीडियो जल्दी वायरल होती है। तो यहाँ पे ये देखें, मैं हैश टैग जो वायरल हैश टैग आजकल चल रहे हैं मूवीज़ कंटेंट पे, मैं वो यहाँ पे डालना स्टार्ट कर दूंगा और नीचे से कोई एक अच्छा सा थंबनेल स्टार्ट कर दूंगा, सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद इसको सिंपल नेक्स्ट करके अपनी मूवीज़ को अपलोड कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं इसको नेक्स्ट करूँगा और इसको पब्लिश कर दूंगा। तो हमारी वीडियो हमारे पेज पे पब्लिश होना स्टार्ट हो रही है। अब इसको वायरल कैसे करना है वो भी मैं आपको सीक्रेट रिवील करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपने उस आईडी में आ जाना है जिस आईडी में वो पेज पड़ा हुआ है जहाँ पे हमने अभी वीडियो अपलोड की है। तो यहाँ से मैं वो पेज ओपन कर लेता हूँ, वायरल मूवीज़ के नाम से ये पेज है। तो यहाँ पे मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। जैसे ये ऑन होगा तो मैं वो वाली मूवीज़ यहाँ से ओपन कर लूँगा। तो यहाँ पे ये देखें वही मूवी चल रही है जो हमने अभी अपलोड की है। हम क्या करेंगे, हम सिंपल शेयर पे जाके इसका सिर्फ लिंक कॉपी कर लेंगे। अब लिंक कॉपी करने के बाद आपने इस आईडी से शेयरिंग नहीं देनी जिस आईडी से आपने ये मूवी लगाई है या जिस आईडी में ये पेज पड़ा हुआ है। अगर आप उसी आईडी से शेयरिंग देंगे तो वायरल नहीं होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने बहुत ज़्यादा आईडीज़ यहाँ पे लॉगिन की हुई हैं जिनके अंदर मेरा शेयरिंग सेटअप पड़ा हुआ है। अभी यहाँ पे मैं एक आईडी ऑन करता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे सबसे पहले तो ऊपर सर्च बार में सर्च करूँगा मूवीज़ या मूवीज़ वीडियो। तो जो भी आप यहाँ पे सर्च करेंगे उनसे रिलेटेड आपने ऊपर ग्रुप्स पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा ग्रुप मिल जाएंगे। अब बहुत ज़्यादा बंदे कहते हैं ऑटो अप्रूवल नहीं होते, तो यहाँ पे मैं एक ग्रुप ओपन करता हूँ, आपके सामने उस पर पोस्ट करता हूँ और वो ग्रुप ऑटो अप्रूवल ही होगा। तो यहाँ पे ये देख लें, एक ग्रुप मैंने ओपन किया है। ओपन करने के बाद सिंपल वो लिंक यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। अब जब भी आपने लिंक पेस्ट करना है आपने लिंक रिमूव लाजमी करना है। तो यहाँ पे देखिए लिंक पेस्ट किया, नीचे मेरी मूवी आ गई है, मैं ऊपर ये वाला लिंक रिमूव कर दूंगा। आपने भी लिंक के साथ मूवी अपलोड नहीं करनी। तो यहाँ पे ये भी एक फैक्ट है वायरल होने में। तो सिंपल यहाँ से मैंने पोस्ट कर दिया है और यहाँ पे ये देख लें मेरी मूवी पब्लिश हो चुकी है इस ग्रुप में। कोई एडमिन अप्रूवल नहीं है, किसी ने मेरी मूवी को चेक नहीं किया। यहाँ पे ये चेक कर लें और इसके चौदह हज़ार मेंबर हैं। तो इस तरीके से आपने अच्छे अच्छे ग्रुप्स फाइंड कर लेने हैं। अदरवाइज जो मैंने मिलियन में ग्रुप फाइंड किए हुए हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। और मैं अपने ग्रुप्स में आता हूँ, यहाँ पे your groups पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे जो इस आईडी पे ग्रुप लगे हुए हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ये वाला ग्रुप ऑन करता हूँ और इस ग्रुप के अंदर वो वाली वीडियो शेयर करता हूँ। तो यहाँ पे मैं पोस्ट पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं पोस्ट पे क्लिक करूँगा यहाँ पे मैं वो लिंक दोबारा पेस्ट करूँगा और इस लिंक को रिमूव कर दूंगा। तो जैसे ही मैं इसको रिमूव करूँगा और सिंपल इसको पब्लिश करूँगा तो मेरी ये वीडियो भी पब्लिश हो जाएगी। इसके मेंबर वगैरह भी आप चेक कर सकते हैं, वन पॉइंट थ्री मिलियन मेंबर्स हैं ऑलरेडी और यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑडियंस मेरी वीडियो का इंतज़ार कर रही है। तो ये फैक्ट भी आप नोट कर लें कि जब भी आपने अपनी मूवीज़ को वायरल करना है वो आपके पास अच्छे अच्छे ग्रुप्स होने चाहिए जिसके अंदर ऑडियंस बैठी होनी चाहिए आपकी वीडियो वॉच करने के लिए। तो अगर आपके पास अच्छे ग्रुप्स नहीं है तो बहुत मुश्किल हो जाता है आपकी वीडियो को वायरल करना। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सीक्रेट है जो कि मैंने आपके सामने रिवील किया। हम लोग इसी तरीके से अपनी मूवीज़ कंटेंट को वायरल करते हैं। तो यहाँ पे ये देख लें, आपके सामने मैं इसको पोस्ट कर रहा हूँ। आपने सेम इसी तरीके से वीडियो को शेयरिंग देनी है, आपने लिंक वगैरह ऐड नहीं करने, आपने वो वाली आईडी यूज़ नहीं करनी जो कि एडमिन आईडी है। अगर आप एडमिन आईडी यूज़ करेंगे तो आपकी वीडियो, आपका पेज, आपकी आईडी डिसेबल हो सकती है, इससे आपको कुछ भी अर्निंग नहीं होगी। तो जैसे ही ये वीडियो वायरल होगी आपको अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी। तो बस इस मेथड के थ्रू आपने सिर्फ कॉपी करना है और थोड़ी सी एडिटिंग करने के बाद facebook पे पोस्ट कर देना है। होप सो कि ये चीज़ आपको समझ में आई है और आप भी इस पर अमल करेंगे। लेकिन पहले ही दिन आपको व्यू आएंगे, लेकिन पहले दिन आपको अर्निंग नहीं होगी। सिंपल आपने इस पे मुसलसल काम करना है, फिर आपको जाके अर्निंग होगी। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मिलते हैं एक और अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।